ओम नमः शिवा आग शुम्मवार के दिन आईए सुनते हैं सिव जी और पार्वती जी की यह कथा एक समय की बात है किसी नगर में एक साहुखार रहता था उसके घर में धन की कोई कमे नहीं थी लेकि उसकी कोई संतान नहीं थी इसकारण वह बहुत दुखी था पुत्र प्राप्ती के लिए वह प्रतेक सोमवार ब्रत रखता था और पूरी स्रधा के साथ सिव मंदिर जाकर भगवान सिव और पारवती जी की पूजा करता था उसकी भगती देखकर एक दिन मा पारवती प्रशन हो गए और भगवान सिव से उस्साहुकार की मनो काम नापूर करने का आग्रह किया पारवती जी की इच्छा सुनकर भगवान सिव ने कहा कि हे पारवती इस संसार में हर प्राडी को उसके कर्मों का फल मिलता है और जिसके भाग्य में जो है उसी भोगना ही पड़ता है लेकिन पारवती जी ने साहुकार की भक्ती का मान रखने के लिए उसकी मनों कामना पूर करने की इच्छा जताई माता पारवती की आग्रह पर सिव जी ने शाहुकार को पुत्र प्राप्ती का परदान तो दिया लेकिन साथ ही यह भी कहा की उसके बालत की आयू किवल बारह वर्षोगी माता पारवती और भग्वान सिव की बातचीत को शाहुकार सुन रहा था उसी ना तो इस बात की खुसी थी और ना ही दुख वह पहले की भात सिव जी की पूजा करता रहा कुछ समय के बात शाहुकार के घर एक पुत्र का जन्म हुआ जब वह बालक ग्यारह वर्ष का हुआ तो उसे पढ़ने के लिए कासी भेजा गया शाहुकार ने पुत्र की मामा को बुला कर उसे बहुत सारा धन्दिया और कहा की तुम इस बालक को कासी बिद्या प्राप्ती के लिए ले जाओ और मार्ग में यग्य कराना जहां भी यग्य कराओ वहां ब्राम्हरों को भोजन कराते और दच्छिडा देते हुए जाना दोनों मामा भांजे इसी तरह यग्य कराते और ब्राम्हरों को दान दच्छिडा देते कासी की ओर चल पड़े रात में एक नगर पड़ा जहां नगर के राजा की कन्या का विवा था लेकिन जिस राजकुमार से उसका विवा होने वाला था वह एक आकसी काना था राजकुमार के पिता ने अपने पुत्र के काना होने की बाद को छुपाने के लिए एक चाल सोची साहुकार के पुत्र को देखकर उसके मन में एक बिचार आया उसने सोचा क्यून इस लड़की को दूला बना कर राजकुमारी से विवाह करा दू बिवाह के बार इसको धन देकर बिदा कर दूँगा और राजकुमारी को अपने नगर ले जाओंगा लड़की को दूले की वस्त्र पहना कर राजकुमारी से विवाह कर दिया गया लेकिन साहुकार का पुत्र इमानदार था उसे यह बात न्याय संगत नहीं लगी उसने अवसर पाकर राजकुमारी के चुन्नी के पल्ले पर लिखा की तुम्हारा विवाह तो मेरी साथ हुआ है लेकिन जिस राजकुमारी के संग तुम्हीं भेजा जाएगा वह एक आक से काना है मैं तो कासी पढ़ने जा रहा हूँ जब राजकुमारी ने चुन्नी पर लिखी बाते पढ़ी तो उसने अपने माता पिता को यह बात बताई राजा ने अपनी पुत्री को बिदा नहीं किया जिससे भारात वापस चली गए दूसरी ओर शाहुकार का लड़का और उसका मामा कासी पहुचे और वहां जाकर उन्होंने यग्य किया जिस दिन लड़के की आयू 12 साल की हुई उसी दिन यग्य रखा गया लड़के ने अपने मामा से कहा की मेरी तवियर कुछ ठीक नहीं है मामा ने कहा की तुम अंदर जाकर सो जाओ सिव जी के वर्दान सार कुछ ही देर में उस बालक के प्रार निकल गए मृत भांजे को देख उसके मामा ने बिलाब सुरू किया सयोग बस उसी समय सिव जी और माता पारवती उधर से जा रहे थे पारवती ने भगवान सी कहा श्वामी मुझी इसकी रूनी की स्वर शहन नहीं हो रहा आप इस व्यक्ति के कश को अवश्य दूर करें जब सिव जी मृत बालक के समीब गए तो वह बोले कि यह उसी साहुकार का पुत्र है जिसी मैंने बारह वर्ष की आयू का वर्दान दिया जब इसकी आयू पूरी हो चुकी है लेकिन मात्रिभाव से विभोर माताव पारबती ने कहा कि हे महादेव आप इस बालक को और आयू देने की कृपा करें अन्यथा इसकी बियोग में इसके माता पिता भी तडप तडप कर मर जाएंगे माता पारबती के आगरह पर भगवान सीव ने उस लड़के को जिवीत कर दिया सीव जी की किरपा से वह लड़का जिवीत हो गया सिच्छा समाप्त करके लड़का मामा के साथ अपने नगर की ओर चल दिया दोनों चलते हुए उसी नगर में पहुचे जहां उसका विवा हुआ था उस नगर में भी उन्होंने यग्यका आयोजन किया उस लड़के के ससुर ने उसे पहचान लिया और महल में ले जाकर उसकी खातिरदारी की और अपनी पुत्री को बिदा किया इधर साहुकार और उसकी पतनी भूखे प्यासे रहकर बेटे की प्रतिछा कर रहे थे उन्होंने प्रड कर रखा था कि यदि उन्हें अपने बेटे की मृत्यू का समाचार मिला तो वह भी प्राड त्याग देंगे परन्तु अपने बेटे के जिवीत होने का समाचार पाकर वह बेहच प्रशन हुए उसी राद भगवान सिवने ब्यापारी के स्वपन में आकर कहा हे स्रेष्टी मैंने तेरे सोमवार के ब्रत करने और ब्रत कथा सुनने से प्रशन होकर तेरे पुत्र को लंबी आयुप्रदान की है इसी प्रकार जो कोई शोमवार ब्रत करता है या कथा सुनता और पढ़ता है उसके सभी दुख दूर होती है और समस्त मनुकामनाएं पूर होती है